Hello guys, welcome back on my YouTube channel let's Examup. आज मैं आपको बताऊंगी class 12th के chapter number 2 sexual reproduction in flowering plants के नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। जो टॉपिक आपको बताया जा रहा है इस वीडियो में वो टॉपिक है mature pollen grain के सारी चीज़ों के बारे में। एक कोई भी Pollen grain है जो मैच्योर स्टेज में कौन-कौन से फंक्शन करता है, कितने सेल का बना होता है, इसके कौन-कौन से कैरेक्टर्स होते हैं, सारे सेल्स की कौन सी कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होते हैं, ये सारी चीज़ें डिस्कस करूंगी मैं इस वीडियो में। और ये डिस्कस करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट व्यूअर हैं तो इस चैनल को Subscribe कर लीजिए और पास ही पड़े बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए। अगर आप ओल्ड व्यूअर हैं इस चैनल पर तो बेल आइकॉन को प्रेस किए रखिए ताकि आपको जो नोटिफिकेशन मिले वो डे बाय डे मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, मैच्योर पॉलन। तो ये मैच्योर पॉलन के कैरेक्टर्स कौन-कौन से होते हैं इसके बारे में बता रही हूँ। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है कि मैच्योर पॉलन क्या-क्या है, देखिए लिखा गया है कि a mature pollen consist of two cells with nucleus. यहाँ दिया गया है कि कोई भी एक मैच्योर पॉलन जो होता है वो दो सेल से मिलकर बना होता है और ये दो सेल्स में क्या होता है, न्यूक्लियस साथ में ही पाया जाता है। और दोनों सेल्स के नाम क्या होते हैं, फर्स्ट आपको दिया गया है वेजिटेटिव सेल्स और second one is generative cells. अब दोनों सेल्स जो हैं, जैसे कि ये अगर फर्स्ट दिया गया वेजिटेटिव, इसके कौन से फीचर्स हैं, सेकंड आपका दिया गया है जनरेटिव सेल्स, तो इसके कौन-कौन से फीचर हैं, ये दोनों के बारे में डिस्कस कर रही हूँ। आइए देखते हैं सबसे पहले वेजिटेटिव सेल्स क्या होते हैं। यहाँ दिया गया है कि जो वेजिटेटिव सेल होते हैं वो साइज में कैसे होते हैं, बिगर होते हैं। सेकंड दिया गया है आपका कि एबेडेंट फूड रिजर्व, यानी कि क्या है कि इसमें दिया गया है कि जो वेजिटेटिव सेल्स होते हैं इसमें जो फूड रिजर्व मटेरियल होता है वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। थर्ड पॉइंट दिया गया है कि लार्ज इरेगुलर न्यूक्लियस, यानी कि जो वेजिटेटिव सेल होता है इसमें न्यूक्लियस की जो साइज़ होती है वो बड़ी होती है, लेकिन इसका कोई शेप नहीं होता है। कैसा होता है वो, इरेगुलर मैनर में होता है। जैसे कि हम कहीं पर भी न्यूक्लियस की बात करते हैं तो वो राउंडेड होता है या कोई शेप जैसे हम स्क्वायर फॉर्म में कह सकते हैं, लेकिन Pollen grain जो होता है इसमें वेजिटेटिव सेल्स में जो न्यूक्लियस होता है इरेगुलर में, जिसे हम ऐसे कह सकते हैं कि इरेगुलर, कोई हम शेप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका दिया गया है point responsible for the development of pollen grain, यानी कि वेजिटेटिव सेल जो होता है वो Pollen grain के डेवलपमेंट के लिए क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है, मीन्स जिम्मेदार होता है। यानी कि Pollen grain अगर डेवलप कर रहा है तो इसके लिए जिम्मेदार कौन है, वेजिटेटिव सेल। नेक्स्ट चलते हैं कि जनरेटिव सेल्स क्या होते हैं इसके बारे में।
जनरेटिव सेल आपका दिया गया है, देखिए सेकंड आपको बताया गया है कि जनरेटिव सेल्स पॉलन में आपके दो सेल्स मिलकर बने होंगे, first one is vegetative, second one is generative. तो जनरेटिव आपका दिया गया है कि साइज में कैसा होता है, स्मॉल होता है इन कंपैरिजन टू वेजिटेटिव। जैसे वेजिटेटिव आपका बड़ा हुआ और ये छोटा हो गया। सेकंड पॉइंट दिया गया है कि इन्वॉल्व इन सिनगैमी। अब यहाँ पे दिया गया है कि जो जनरेटिव सेल होता है इसमें क्या होता है, सिनगैमी प्रोसेस होता है। अब सिनगैमी क्या होता है, सिनगैमी में दिया गया है फ्यूज विथ एग, यानी कि अगर Pollen grain है या हम कह सकते हैं कि जो मेल पार्ट है वो फीमेल एग से क्या करता है, फ्यूज़ कर जाता है। जैसे हमने लास्ट वीडियो में आपको बताया गया होगा कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मतलब, मैं यहाँ पर भी आपको एक बार बता दे रही हूँ बहुत ही छोटे में। जैसे आपको दिया गया है कि अगर कोई मेल पार्ट है और कोई फीमेल पार्ट है, इसको हमने मान लिया गैमीट या पॉलन और यहाँ पर फीमेल को एग मान लिया, दोनों का क्या हो जाता है, फ्यूज़न हो जाता है। और फ्यूज़न होने के बाद क्या बनता है, यहाँ जाइगोट बनता है। और इसी फ्यूज़न को ही क्या कहते हैं, सिनगैमी कहते हैं, या हम कह सकते हैं इसको फर्टिलाइजेशन। तो इस प्रोसेस को ही कहा गया है सिनगैमी या फर्टिलाइजेशन। आइए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका दिया गया है जनरेटिव सेल्स में। नेक्स्ट पॉइंट आपको बताया गया है जनरेटिव सेल्स में कि इसके जो साइटोप्लाज्म होते हैं वो डेंस होते हैं। डेंस का मतलब जैसे कि घना होता है, बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में होते हैं और साथ ही साथ इसमें न्यूक्लियस भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट आपका देखिए, जैसे फिगर से आपको क्लियर हो रहा होगा कि कोई भी अगर एक Pollen grain है, जैसे आपको स्ट्रक्चर में यहाँ दिख रहा है, तो जो लार्ज है, लार्ज साइज में आपको दिख रहा है, ये कौन सा सेल हो गया, वेजिटेटिव सेल हो गया। और इसके न्यूक्लियस जो रेड कलर के दिख रहे हैं आपको, ये क्या है, न्यूक्लियस है। तो इसका शेप भी बताया गया है, ये इरेगुलर मैनर में होते हैं। सेकंड आपका बताया गया जनरेटिव सेल। ये जनरेटिव सेल कैसा होता है, साइज में स्मॉल होता है और स्मॉल में ही देखा गया है कि इसमें साइटोप्लाज्म जो होता है बहुत ही डेंस होता है, यानी बहुत ही घना होता है और इसमें न्यूक्लियस पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कि pollen grain of many species, यानी कि बहुत सारे Pollen grain ऐसे होते हैं जिसमें स्पीसीज वाले होते हैं, यानी यहाँ दिया गया है, जैसे कि हम एग्जाम्पल से आपको बताते रहे हैं, जैसे पार्थीनियम दिया है, इसी तरह करके बहुत सारे ऐसे भी होते हैं प्लांट्स जिसके Pollen grain जो होते हैं वो क्या करते हैं, एलर्जी कॉज करते हैं, या हम कह सकते हैं कि बहुत बड़ी-बड़ी बीमारियां भी कॉज करते हैं। तो इसमें आपका पार्थीनियम का एग्जाम्पल दिया गया है और ये पार्थीनियम की बात ये बताई गई है कि अगर पार्थीनियम का Pollen grain है तो ये बहुत ही ज़्यादा एलर्जी कॉज करता है। और साथ ही में आपका दिया गया है कि ये ब्रोंकियल डिजीज़ यानी कि लंग्स रिलेटेड, यानी कि जो लंग्स हमारे होते हैं उससे रिलेटेड क्या करता है, डिजीज़ कॉज करता है। और नेक्स्ट दिया गया है lead to chronic respiratory disorder. और साथ ही में क्या दिया गया है कि अगर ये लंग्स डिसऑर्डर या डिजीज़ कॉज कर रहा है तो ये डिजीज़ एक समय ऐसा आता है कि ये क्रोनिक डिजीज़ बन जाता है, यानी बहुत ही भयंकर बीमारी बन जाती है। जैसे कि यहाँ पर आपको बताया गया अस्थमा या हम ब्रोंकाइटिस कह सकते हैं। ब्रोंकाइटिस का मतलब क्या होता है, ब्रोंकस मीन्स होता है लंग्स, और आइटिस किसी भी वर्ड के आगे अगर आइटिस लगा है तो आइटिस का मतलब होता है स्वेलिंग, यानी कि हम कह सकते हैं कि जो लंग्स हमारा होता है, लंग्स में क्या हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है। इस तरह करके इस बीमारी को हम क्या कहते हैं, ब्रोंकाइटिस। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट आपका दिया गया है कि यहाँ पर कि pollen grain are rich in nutrients, यानी कि जो Pollen grain पाए जाते हैं उसमें क्या होता है, बहुत ही न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। और इस न्यूट्रिएंट्स के पाए जाने के कारण हम Pollen grain को पॉलन टैबलेट्स के फॉर्म में यूज़ करते हैं, या हम कह सकते हैं फूड सप्लीमेंट के फॉर्म में भी हम इसको यूज़ करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। नेक्स्ट आपका दिया गया है कि viability of pollen grain varies with species to species, यानी नेक्स्ट है कि जो Pollen grain होता है इसकी जो वाइबिलिटी होती है, मीन्स इसका जो जीवन काल होता है ये एक दूसरे की स्पीसीज में, जैसे कि अगर हम पार्थीनियम की बात करें या दूसरे प्लांट्स की बात करें तो ये क्या होता है, इसकी वाइबिलिटी वेरी करती जाती है, यानी चेंज होती रहती है। यानी सारे प्लांट्स के जितने भी Pollen grain होते हैं सबकी वाइबिलिटी क्या होती है, अलग अलग होती है। किसी हम सीड की बात करें या Pollen grain की बात करें तो किसी की वाइबिलिटी थर्टी मिनट्स होती है, किसी के थ्री डेज़ होते हैं, किसी के मंथ में होते हैं, किसी के ईयर्स में होते हैं। ऐसे करके जो Pollen grain के वाइबिलिटी होते हैं वो चेंज होते रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका दिया गया है कि and should land on stigma, और ये Pollen grain कहाँ लैंड करता है, स्टिग्मा पर लैंड करता है। और ये कब करेगा, before the period of germinate, यानी कि जब जर्मिनेशन होता है उससे पहले वो क्या करता है, Pollen grain स्टिग्मा पर लैंड कर जाता है। जैसे मैं फिगर से क्लियर कर दे रही हूँ, आपको बताया गया होगा कि जो फीमेल गायनोशियम होता है, यानी कि ऐसे आपको गायनोशियम बताया गया होगा, इस फॉर्म में होता है गायनोशियम। यहाँ पर ovule जिसमें छोटे छोटे क्या होते हैं, सीड लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम ovule कहेंगे, और यहाँ पर आपको क्या होता है कि स्टिग्मा लाइक स्ट्रक्चर्स मिलते हैं, और इसी पर क्या होता है, यहाँ पर Pollen grain आकर चिपक जाते हैं इस बेस पर। और ये है क्या, स्टिग्मा, और ये स्टॉक लाइक जो स्ट्रक्चर होता है इसको हम क्या बोलते हैं, स्टाइल, यहाँ पर आपको बताया गया होगा। और ये क्या है, ओवरी। इस तरह करके क्या होता है कि जो भी Pollen grain होते हैं यहाँ आकर पेस्ट हो जाते हैं, यानी चिपक जाते हैं या लैंड कर जाते हैं। नेक्स्ट आपका दिया गया है कि pollen grain of large number of species are stored in liquid nitrogen and high temperature, जैसे कि आपका दिया गया 196 डिग्री, जिसको हम क्या करें, Pollen bank. मतलब क्या है इस लाइन का, देखिए इसमें दिया गया है कि बहुत सारी ऐसी भी स्पीसीज होती हैं Pollen grain की जिसको हम लिक्विड नाइट्रोजन पर उसको हम रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, और उसको हम क्या कह सकते हैं, और भी बहुत सारे Pollen grain होते हैं जिसको हम हाई टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर का मतलब आपको दिया गया है कि 196 डिग्री पर हम उसको क्या कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। और यही स्टोर करने की प्रोसेस को या प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, Pollen bank कहते हैं। अब यहाँ दिया गया Pollen bank, Pollen bank का मतलब क्या है कि यहाँ पर हम लिक्विड नाइट्रोजन में या हाई टेम्परेचर जैसे कि 196 डिग्री पर Pollen grain को रखकर इस Pollen grain, Pollen bank में क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। इसलिए हम इस प्रोसेस को ही क्या करें, Pollen bank, ठीक है। नेक्स्ट आपका टॉपिक पे चल रहे हैं।
नेक्स्ट टॉपिक आपका दिया गया है कि pistil, megasporangium and embryo sac. Next इसमें जो आपका दिया गया है pistil, जिसको हमने क्या कहा था, फीमेल पार्ट। फीमेल पार्ट के बारे में आपको बताया गया है, फीमेल pistil या हम उसी को गायनेशियम भी कहते हैं, तो यहाँ पर आपका दिया गया है। तो नेक्स्ट चलते हैं pistil, megasporangium and embryo sac, इसके बारे में पढ़ने। तो सबसे पहले आपका दिया गया है कि गायनेशियम में कंसिस्ट ऑफ सिंगल pistil. तो अगर सिंगल pistil अगर रहता है गायनेशियम में, अगर एक pistil पाया जाता है तो उसको हम कौन सा स्टेज दे कह रहे हैं, मोनोकार्पेलरी टर्म देते हैं। अगर नेक्स्ट दिया गया है कि मोर देन वन pistil, अगर एक से ज़्यादा pistil पाए जाते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, पॉली कार्पेलरी कहते हैं। यानी कि पॉली मीन्स क्या होता है, बहुत, और आपका दिया गया है मोनो, तो मोनो मीन्स क्या हो जाता है, एक, पॉली मीन्स क्या होगा, मेनी। नेक्स्ट आपका दिया गया है कि विच मे बी फ्यूज्ड, अगर यहाँ पर दिया गया है कि अगर ये pistil है एक से ज़्यादा अगर पाया जा रहा है और ज़्यादा पाए जाने के साथ ही अगर ये फ्यूज़ कर जाता है, फ्यूज़ में मतलब क्या है कि एक दूसरे से ऐसे अटैच्ड हो जाता है ये, तो इस कंडीशन को बोलते हैं सिनकार्पस। अगर ये जुड़ता नहीं है, फ्री रहता है एक दूसरों से, अगर मान लीजिए ऐसे ऐसे एक रह रहा है फ्री, तो इस कंडीशन को बोलते हैं एपोकार्पस कंडीशन। इस तरह करके आपको इस लाइन क्लियर हो गया हो। जैसे कि आपको एग्जाम्पल में यहाँ दिया गया है कि अगर multicarpellary syncarpous pistil की बात करें तो इसमें एग्जाम्पल आपको बताया है पैपेवर। पैपेवर एक प्लांट होता है जिसमें क्या होता है कि मल्टी कार्पेलरी कंडीशन और सिनकार्पस कंडीशन पाई जाती है। नेक्स्ट आपका दिया गया है कि multicarpellary and apocarpous pistil किसमें पाया जाता है, मिचेलिया में पाया जाता है। मिचेलिया एक तरह का प्लांट है जिसमें multicarpellary and apocarpous pistil पाया जाता है। नेक्स्ट आपका दिया गया है कि ईच pistil हैज़ थ्री पार्ट्स। सारे pistil जो होते हैं इसके क्या होते हैं, तीन पार्ट्स पाए जाते हैं, जैसे कि आपको स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। यही फीमेल गायनेशियम की बात हो गई। जैसे कि स्ट्रक्चर्स मैं क्लियर कर रही हूँ, ऐसे आपको स्ट्रक्चर मिलेगा, ये चीज़ यहाँ आपको मिलेगा। फर्स्ट आपको दिया है स्टिग्मा, और ये स्टिग्मा का है आपका, सेकंड है स्टाइल और नेक्स्ट है आपका ओवरी। ये चीज़ें हैं आपकी। तो इसी तरह दिया गया है कि प्रत्येक pistil में लगभग तीन पार्ट होते हैं, वही आपका दिया गया first one is stigma, second one is style and third one is ovary. Next आपका दिया गया है कि inside the ovary is ovarian cavity, यानी कि जो भी ओवरी है, जैसे यहाँ पर आपने क्या देख रहे हो कि ओवरी देख रहे हो यहाँ, तो इस ओवरी में क्या होता है, एक ओवेरियन कैविटी पाया जाता है और इस कैविटी को हम क्या कहते हैं, लॉक्यूल कहते हैं। नेक्स्ट आपका दिया गया the placenta is located inside the ovarian cavity, और यही लोक्यूल में क्या होता है, प्लेसेंटा पाया जाता है।
और ये प्लेसेंटा जो होता है ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है। देखिए आगे क्या दिया गया है। नेक्स्ट आपका दिया गया है कि megasporangium, जिसको हम ovules का भी नाम देते हैं, एराइजेज फ्रॉम द प्लेसेंटा, यानी कि जो megasporangium या ovules जो होता है वो प्लेसेंटा से क्या होता है, एराइज होता है, मीन्स निकला होता है। नेक्स्ट चलते हैं कि megasporangium या ovule क्या होता है। आइए इस टॉपिक को देख लेते हैं। यहाँ दिया गया है कि megasporangium और ovule, megasporangium अगर कहीं लिखा है तो आप कंफ्यूज मत होना, इसी को हम क्या कहते हैं, ovule भी कहते हैं। ठीक है, दिया गया है इसमें फर्स्ट पॉइंट कि ovule is a small structure attach to the placenta, यानी कि ovule जो होता है वो साइज में कैसा होता है, बिल्कुल स्मॉल होता है, छोटा होता है, और प्लेसेंटा से क्या होता है, अटैच्ड होता है, जुड़ा होता है। सेकेंड पॉइंट आपका दिया गया है फ्यूनिकल। फ्यूनिकल क्या है, stalk by which ovule is attach to the placenta, यानी कि फ्यूनिकल एक प्रकार का stalk by which ovule is attach to the placenta, यानी कि जो ovule होता है वो प्लेसेंटा से जुड़ा होता है और वहीं पर एक स्टाक पाया जाता है जिसको हम क्या कहेंगे, फ्यूनिकल कहेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आपका दिया गया है हाइलम। ये हाइलम क्या होता है, दिया गया है कि junction between ovule and funicle, यानी कि जहाँ पर अटैचमेंट होता है स्टाक बाय विच ovule लिखा गया है, तो वहाँ पर जो अटैचमेंट होता है उस अटैचमेंट में दिया गया है कि अगर ovule है और यहाँ फ्यूनिकल है तो इन दोनों के बीच का जो अटैचमेंट है इसी को हम क्या कहेंगे, हाइलम कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका दिया गया है इंटेगुमेंट। अब इंटेगुमेंट क्या कहते हैं, इंटेगुमेंट क्या होता है कि जो भी megasporangium अगर है यानी कि ovule है उसके चारों तरफ प्रो, जो प्रोटेक्टिव कवरिंग पाई जाती है, इन्वेलप पाई जाती है, उसी को हम क्या कहते हैं, इंटेगुमेंट कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपको बताया जा रहा है माइक्रोपाइल। अब यहाँ पे माइक्रोपाइल क्या होता है, देखिए दिया गया है कि small opening at the tip of ovule, यानी कि अगर ये ovule है तो इसके टिप पोजीशन पे क्या होता है, एक छोटा सा ओपनिंग पाया जाता है जिसको हम क्या कहते हैं, माइक्रोपाइल कहते हैं। Into where pollen tube enters, यहाँ पर क्या है कि ये स्मॉल ओपनिंग कहाँ है, ovule के टिप पर होता है, जहाँ पर पॉलन ट्यूब क्या करता है, एंटर कर जाता है। जैसे कि पॉलन ट्यूब क्या होता है, यहाँ से एंटर करता है और इसी पोर को हम क्या कहते हैं, माइक्रोपाइल कहते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट आपका दिया गया है यहाँ पर, नेक्स्ट पॉइंट आपका दिया गया है चेलेजा। चेलेजा में क्या है, यहाँ पर दिया गया है कि basal part of the ovule, यहाँ पे आपको दिया गया हो कि अगर यहाँ ovule है तो टिप पार्ट को मैं क्या कहा था, माइक्रोपाइल। अगर जस्ट इसके अपोजिट पार्ट को हम देखते हैं तो इस अपोजिट पार्ट को हम क्या कहते हैं, चैलेजा। यहाँ पे दिया भी गया है बेसल पार्ट ऑफ ovule, यानी कि जो भी ovule है इसके जो बेस पार्ट होते हैं इसको हम क्या कहते हैं, चैलेजा कहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे टर्म दिया गया है न्यूसेलस। न्यूसेलस जो होता है ये टू एन होता है, मीन्स हम कह सकते हैं डिप्लॉयड होता है। Mass of cell enclosed in integument has abundant food reserve, यानी कि न्यूसेलस क्या होता है, डिप्लॉयड नेचर का होता है और इसमें क्या होता है कि बहुत सारे सेल्स के यहाँ मास इकट्ठा होते हैं इन इंटेगुमेंट, यानी कि चारों तरफ कवरिंग पर, और साथ ही साथ इसमें बहुत ही ज़्यादा फूड रिजर्व मटेरियल्स पाए जाते हैं, जैसा कि आपको फिगर में बहुत अच्छे से शो हो रहा होगा। आइए और जूम भी कर दे रही हूँ मैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये क्या है, एक ovule की स्ट्रक्चर्स हैं जिसमें आपको सबसे पहले आपको दिख रहा होगा कि एक इंटेगुमेंट लेयर आपको दिख रहा है। इंटेगुमेंट में क्या है, एक आउटर इंटेगुमेंट एक इनर है। तो आउटर का क्या है, सबसे बाहर जो लेयर है इसको हम कह रहे हैं आउटर इंटेगुमेंट, जो ovule को क्या कर रहा है, बिल्कुल प्रोटेक्ट कर रहा है। उसके जस्ट आप बिलो साइड पे जाओगे तो एक आपको इनर इंटेगुमेंट लेयर मिल रहा है और ये दोनों इंटेगुमेंट लेयर ovule को क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। उसके बाद की जो कवरिंग पाई जाती है उसे हम क्या कहेंगे, यहाँ पर दिया गया है न्यूसेलस, और ये न्यूसेलस क्या करता है, इसमें बहुत सारे रिजर्व फूड मटेरियल्स पाए जाते हैं जो ovules को क्या करते हैं, नरिशमेंट या पोषण प्रदान करते हैं। नेक्स्ट आपका दिया गया embryo sac, जो बिल्कुल ही क्या होता है, अंदर पाया जाता है। और यहाँ पर देखिए जो हाइलम, फ्यूनिकल, माइक्रोपाइल, ये सब सारी चीज़ें आप देख रहे हो। तो ovule है, तो ovule के बेस पार्ट पर आपको क्या मिल रहा है, चैलेजल पोर। तो यहाँ पर क्या है, बिल्कुल बेस पार्ट पर अगर देखा जाए तो ये चलेजा है। और इसके टिप पोजीशन पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको मिल रहा है माइक्रोपाइल, और यहाँ पर आपको माइक्रोपाइल और दोनों के बीच में अटैचमेंट आपको मिल रहा है। जैसे हाइलम यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये देखिए ये हाइलम यहाँ है आपका, और उसके जस्ट अपर साइड पे आपको फ्यूनिकल मिल रहा है। इस तरह करके फिगर से आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा ovule के स्ट्रक्चर्स के बारे में। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, और नेक्स्ट टॉपिक आपका रहेगा megasporogenesis. और आज जो आपको बताई हूँ, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में आप बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है, और बाकी अपने फ्रेंड्स तक शेयर कीजिए और, और Subscribe कर लीजिए। इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।